नमस्कार आप देख रहे हैं E.N.N. भारत और मैं हूँ आपके साथ नंदिता हाथ बांध कर बैट नहीं सकते, हाथ थाम कर चलना होगा नई दिन की नई सुबे में देश के लिए आगे बढ़ना होगा और इसी जजबे के साथ देश को एक करने के लिए राहुल गांधी निरंतर चल रही है कन्या कुमारे से शुरू हुई राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अब अपने आखिरी मुकाम पर पहुंचने ही वाली है आज ये यात्रा पंजाब में तुर्वेश कर चुकी है और इस यात्रा का अगला बड़ा जमो कश्मीर है हाल ही में यात्रा हरियाना से गुजरी हरियाना में इस यात्रा को लोगों का बहुत इसने और प्रेम मिला इस राज्य की सबसे जौदा महिलाओं ने यात्रा में भाग लिया हरियाना में यात्रा को संबोधित करते वे राहूल गांदी ने लोगों का धन्यवात किया साथ ही साथ बीजेपी पर भी जम कर जुबानी तीर बड़साए राहूल ने कहा भारत जोड़ो यात्रा को हर जगे जबरदस्त परतिक्रिया मिली उन्होंने कहा ये यात्रा भै, नफरत, महंगाई और वेरोजगारी के खिलाफे यहां उन्होंने तपश्या और पूजा की बात की उन्होंने क्या कुछ कहा आप इस वीडियो में देखिए दो तरीकी के होती है, धन की बात कर रहा हूं, पूजा नॉर्मली होती है कि भई, मैं भगवान के पास जाता हूं, और मैं उनसे कुछ बंगता हूं, मगर इनिशिटिव जो पूजा करता है, उसका होता है ठीक है RSS की पूजा अलग है RSS चाहता है कि forcibly उनकी पूजा हो मोदी जी चाहते हैं इसलिए वो आप से नहीं मिलते हैं कि forcibly उनकी पूजा हो और देश में सब लोग उनकी पूजा करें उसका रिस्पॉंस एक ही हो सकता है उसका रिस्पॉंस तपस्या ही हो सकता है और कोई रिस्पॉंस नहीं हो सकता है और इसलिए यह जो यात्रा है यह बहुत सक्सेस्फुल है क्योंकि इसमें सिर्फ कॉंग्रिस पार्टी तपस्या नहीं कर रही है सिर्फ एक व्यक्ति तपस् कर रहे हैं और इस यात्रा का मेसिज यही है वीडियो में आपने सुना की भाजपा और आरेसेज पर निशाना साफ्तेवे राहुल गांदी ने कॉंग्रस को तपश्या का संगठन और इसी के विपरित बीजेपी को पूजा का संगठन कहा इसके साथ ही उन्होंने कहा कि उन्ह राहुल गांदी ने गीता काबिज जिफ्र किया राहुल ने कहा जब अर्जुन मश्ली की आंग पर निशाना लगा रहे थे तो उन्होंने ये नहीं कहा कि निशाना लगाने के बाद वो क्या करेंगे क्योंकि गीता में लिखा है कि कर्म करो फल की चीनता मत करो और वैं की इस्तर पर भी कॉंग्रस पार्टी में देखने को मिला है जमो कश्मीर में गुलाब नभी आजात के साथ पार्टी छोड़ कर गए कई नेता अब घर वापसी कर चुके हैं इन नेताओं में परिजादा मोहमद सहीद मनोवरलान तारा चंद और बलवान सहीद 17 नेता शाम से आरेसस ने इस देश की संस्ताओं पर कब्जा किया यह लड़ाई राजनीतिक नहीं रह गई है यह अब एक और लड़ाई है आप इसे विचार धारा या धर्म की लड़ाई कह सकते हैं लेकिन अब राजनीतिक लड़ाई नहीं है और कॉंग्रस एक तपश्या का संगटन है जो इस लड़ाई के लिए पूरी तरह से तया है वहीं बेरोजगारी की समश्या को हल करने के लिए राहुल गांदी ने एक प्लान भी बताया उन्होंने कहा कि जब हम देश में दूसरी हरित क्रांती लेकर आएंगे तो क्रिशी को बढ़ावा देंगे फूर प्रोसेसिं जूड़ी खबरे सबसे पहले देखने के लिए एनन भारत को सब्सक्राइब करें नमस्कार